हेलो स्टूडेंट, मैं हूं नकुल सर और आप देख रहे हैं TheEconomicsGuruNDhali। आज का हमारा टॉपिक है what is classification in statistics. Statistics में Classification किसे कहा जाता है इसके बारे में बात करेंगे। Means classification of data. What do you mean by classification of data. तो एक एग्जांपल के साथ समझते हैं, पूरी वीडियो को देखिएगा, आप Classification को अच्छे से समझ जाएंगे। इसके लिए एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए कि आपके शहर में आपने 200 फैमिलीज़ का इन्वेस्टिगेशन किया है और 200 फैमिलीज़ का डेटा जो है आपने इकट्ठा किया हुआ है। तो 200 फैमिली का डेटा आपने जो है कलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। किस लिए आपने उसका डेटा कलेक्ट किया है? मान लीजिए आपको उनके इनकम के बारे में पता करना है, उनके एक्सपेंडिचर के बारे में पता करना है, या फिर उनके एजुकेशन के बारे में पता करना है, या फिर उनकी फैमिली साइज के बारे में पता करना है, एक्सेट्रा, और भी दूसरे कोई भी आपके जानकारी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग हो सकते हैं। तो इनकम, एक्सपेंडिचर, एजुकेशन, साइज, ये सब चीज़ें के लिए आपको डेटा चाहिए। आपने दो टू हंड्रेड फैमिलीज़ का डेटा कलेक्ट ऑलरेडी कर लिया है, लेकिन आपने जो कलेक्टेड ऑफ डेटा, जो आपने डेटा कलेक्ट किया हुआ है, ये जो कलेक्टेड डेटा क्या आपका यूज़फुल है अभी तक? तो आंसर मिलेगा नहीं यूज़फुल है, नो, इसका कोई यूज़फुल अभी तक नहीं है, नो यूज़। या फिर क्या कह सकते हैं, इसका बहुत ही कम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जिसने कलेक्ट किया हुआ है उस वही समझ सकता है इसमें इनकम एक्सपेंडिचर हिसाब से किस हिसाब से उसको डेटा को कलेक्ट, और कोई दूसरा नहीं समझ सकता। लेकिन सब लोग उसके बारे में समझ सके, मतलब हम जो कलेक्टेड डेटा को इस तरीके से अरेंज करना है, अरेंज करना है इस प्रॉपर वे में, प्रॉपर वे में अरेंज करना है ताकि कलेक्ट किए हुए डेटा में हमें ये पता चले कि जो हमारा जो basis of collection of data है, हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो ऑब्जेक्टिव पूरा हो। मतलब हमारा जो कलेक्ट डेटा कलेक्ट किया हुआ डेटा हुआ, इस डेटा से, कलेक्टेड डेटा से हमें पता चले कि how many families, how many families are educated, how many family are non educated, या फिर अनएजुकेटेड, कितने फैमिली जो है अनएजुकेटेड है, मतलब कितना परिवार पढ़ा लिखा है और कितने परिवार, यहाँ पर नंबर आ जाएगा फैमिली का, तब आराम से पता चल जाएगा कि 200 फैमिली है, 200 फैमिली में से इतने जो है शिक्षित है और इतने अशिक्षित है। इसके बाद ये पहला बेसिस हो सकता है, इसको हमने बांट लिया। दूसरा तरीका है कितने फैमिली जो है इसमें से रिच है, कितने फैमिली इसमें पुअर है, या फिर हम इसमें कह सकते हैं उन फैमिलीज में कितने मेंबर मेल है, कितने मेंबर फीमेल है, ये पता चल लिया। उसके बाद हमने इसमें जो है कितने मेंबर जो है बिलो टेन ईयर्स है, कितने मेंबर जो है टेन से ट्वेंटी एट ईयर के बीच में है और कितने मेंबर जो है अबव देन ट्वेंटी एट है। यानी कि जिसका भी हमारा जो है इंफॉर्मेशन के रिगार्डिंग बेस होगा उसके आधार पर हमने जो है कलेक्ट किए हुए डेटा को जब अरेंज करते हैं, जब इन सारे डेटा को अरेंज करते हैं, या फिर हमने इसमें ये पता कर लिया था किसकी इनकम कितनी है, कितनी इनकम, किसकी इनकम जो है फाइव थाउजेंड रुपया रुपीज़ पर मंथ है, किसकी इनकम जो है अबव देन टेन थाउजेंड है, कितनी इनकम जो है अबव देन फिफ्टी थाउजेंड है। तो इस तरीके से हम डेटा को जो है क्या कर लेते हैं, बांट लेते हैं आपस में जो है सही तरीके से जो उसको प्रॉपर वे में बांट लेते हैं, जिसको हम यूँ कह सकते हैं कि ये सब डेटा जो हमारा जो अभी तक जो, जो बांटा हुआ नहीं है, इन सबको हम कहते हैं रॉ डेटा। क्यों? क्योंकि रॉ डेटा को हमें बनाना पड़ता है मीनिंगफुल, इन सबको जो है मीनिंगफुल बनाना पड़ता है ताकि हमें इसकी सही तरीके से मीनिंग को बांट से, और ये मीनिंगफुल तब बनेगा जब इनको जो है हम जो है क्या करेंगे, क्लासीफाइड करें। हम we have to classified this data into their data का कैरेक्टर के हिसाब से किसका कैरेक्टर किस तरह से है, उनके कैरेक्टर्स को पता करना है। फीमेल को फीमेल की जगह लिखना है, मेल को मेल की जगह लिखना है। तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को पता करते हुए जब इनको सही तरीके से अरेंज करेंगे और उनको हिसाब से हम जो अरेंज करते हैं तो उसको कहते हैं जो डेटा का जो डिवीज़न होता है, हम अलग अलग तरीके से डिवीज़न ऑफ डेटा। तो all division of data is called जो है क्लास कहा जाता है उनको, उन सबको क्या कहा जाता है, क्लास कहा जाता है। तो क्लास में हम जब बांटते हैं तो प्रोसेस ऑफ, अब इसी प्रोसेस को तो process of dividing such data into class is called classification. इसी को जो है Classification कहा जाता है कि जो भी रॉ डेटा मिलता है, जो भी रॉ डेटा मिलता है, उन रॉ डेटा को जब हम कैरेक्टर के हिसाब से, उनके कैरेक्टर के हिसाब से सही प्रोसेस में बांटते हैं, उनको क्लास प्रदान करते हैं। तो ये जो प्रोसेस है क्लास में बांटने का या फिर टेबुलर फॉर्म में बांटने का, उसे कोई भी फॉर्म हो सकता है, उसी को हम Classification कहते हैं। तो एक बहुत बड़े विद्वान रहे हैं मिस्टर कॉर्नर। मिस्टर कॉर्नर ने बहुत अच्छा सा डेफिनेशन दिया है इसके बारे में, उसको समझते क्या कहा उन्होंने कि classification in the process of arranging things either actually और nationally in groups और classes according to their resemblance and affinities and give expression to the unity of attributes that may exist amongst a diversity of individuals. तो ये जो डेफिनेशन उन्होंने दिया हुआ है कि Classification एक इस तरीके से एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें चीज़ों को जो कि एक्चुअली में हो चाहे नेशनली बहुत ज़्यादा उसको अरेंज किया जाता है ग्रुप्स में या फिर क्लासेस में अकॉर्डिंग टू रिसेम्बलेंस और एफिनिटीज, उसके जो रिसेम्बलेंस एंड जो उसकी जो एफिनिटीज है उसके द्वारा, ताकि जो हमें एक्सप्रेशन दे सके जो टोटल और टोटल लोगों के बीच में इंडिविजुअल की अलग अलग जो डाइवर्सिटी हो उसके अकॉर्डिंग हमारी मीनिंग निकल सके। ये तो होगी डेफिनेशन की। अब बात करते हैं Classification की ऑब्जेक्ट क्या है, उद्देश्य क्या है। ऑब्जेक्टिव मीन्स उद्देश्य, किस कारण से हमें Classification करना पड़ता है, इस प्रोसेस को अपनाना पड़ता है। सबसे प्लीज जो रॉ डेटा हो, जो भी डेटा होता है उस डेटा को ब्रीफ एंड सिंपल बनाना पड़ता है, छोटा, ताकि देखने में तुरंत समझ आ सके और इजी भी हो। ऐसे नहीं कि हमने जो डेटा कलेक्ट कर लिया वो ऐसे रखा किसी को समझ में ही नहीं आया, हमें इसको छोटा करके शो करना पड़ता है, बिल्कुल इजी। दूसरा, यूटिलिटी होनी चाहिए। जब तक डेटा समझ में नहीं आएगा तब तक उसकी यूटिलिटी जो है जीरो होती है। जब तक इंफॉर्मेशन लेने वालों को, जो कि उसका कंक्लूजन निकालने वाले को डेटा समझ में नहीं आता है, then तब तक यूटिलिटी उसकी जीरो होती है। सो उसकी यूटिलिटी बढ़ानी होती है Classification के दौरान। थर्ड है डिस्टिंग डिस्टिंक्टिवनेस। डिस्टिंक्टिवनेस का मतलब होता है यहाँ पर अंतर पैदा करना, डेटा के बीच में जो अंतर होना चाहिए। कंपेरेटिबिलिटी, जो डेटा होता है उसके बीच में आपस में तुलना होनी चाहिए। जैसे हमने कहा कि कितने फैमिली जो है फाइव थाउजेंड रुपीज़ इनकम करता है, कितनी फैमिली टेन थाउजेंड, तो कंपेयर हो गया ना, कितनी फैमिली की इनकम इसकी फैमिली से इतनी कम है और फाइव थाउजेंड का अंतर आ रहा है, तो क्यों आ रहा है, ये बेस का पता चलता है। साइंटिफिक अरेंजमेंट, इसके थ्रू हमारा जो डेटा होता है उसको एक सही वे में, सही क्लास में अरेंज करते हैं, जिसको साइंटिफिक अरेंजमेंट कहा जाता है, ताकि प्रॉपर वे में उसको एनालाइज एंड स्टडी किया जा सके। अट्रैक्टिव एंड इफेक्टिव, दूसरा ये जो डेटा होता है हम अट्रैक्टिव बन जाता है, देखने में अच्छा लगता है, रखने में अच्छा होता है, प्रॉपर मैनेज हो जाता है। साथ ही साथ ये बड़ा इफेक्टिव होता है, लोगों के बीच में बड़ा इफेक्ट डालता है। डेटा को किसी के सामने प्रेजेंट कर दो, ये तुरंत उसको समझ में आ जाता है, उसकी मीनिंग वो समझ सकता है, उसकी कंक्लूजन भी निकाल सकता है। अब आप कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं, इसकी कैरेक्टर क्या है। सबसे पहले कंप्रीहेंसिवनेस। कंप्रीहेंसिवनेस क्या होता है, और जो भी रॉ डेटा होता है उसको एक सही तरीके से प्रॉपर वे में इसमें कंप्रहेंस कर दिया जाता है। हर डेटा को उसके ग्रुप में या फिर क्लास में बांट दिया जाता है, तो डेटा सही प्रॉपर तरीका हो जाता है। जैसे कपड़े की पूरे की पूरे बहुत सारे कपड़े होते हैं, आपने ऐसे ही बैग में ठूंस लिया, देन बैग में जगह की कमी पड़ जाती है। वहीं पर उन कपड़ों को सही तरीके से हमने फोल्ड किया, तय किया। तय करने के बाद एक के ऊपर सही तरीके सही मैनर में अगर बैग में रखते तो कभी-कभी देखिए बैग में जगह ज़्यादा बचा हुआ रहता है। तो ये सही प्रॉपर वे में चीज़ों को रखना, कंप्रिहेंस करना, तो उसको छोटा ब्रीफ करना होता है। दूसरा क्लियरिटी, क्लियरिटी का मतलब होता है इसका मेन कैरेक्टर जो है, जो डेटा होता है उसको क्लियरिटी प्रदान करना, लोगों के सामने उसकी समझ आनी चाहिए। ये होमोजेनिटी, एक जैसे एक जैसे डेटा को एक साथ रखने की कोशिश की जाती है, कोशिश किया जाता है और उसको सही तरीके सही वे में, यानी कि जो मेल का डेटा होता है मेल के अंडर में देखा जाता है। इसमें ये देखा जाता है कितने मेल जो है एजुकेट है, कितने मेल जो है अनएजुकेट है, एजुकेटेड में जो, जो है कितने पुअर है और कितने जो है रिच है। तो इस तरीके से सही वे में यहाँ पर सेम डेटा को एक सही क्लास में रखा जाता है, जिसको होमोजेनिटी कहता है। सूटेबिलिटी, यहाँ पर सूटेबिलिटी आ जाती है डेटा के बीच में समझने की। डेटा में स्टेबिलिटी आ जाती है, स्थिरता आ जाती है किसी प्रकार का, क्योंकि सारा डेटा जो एक जगह मैनेज हो जाता है तो डेटा का इधर से उधर होना यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो पाता है। और इलास्टिक है, और ये डेटा जो है बिल्कुल और बिल्कुल लोचपूर्ण होता है। इसमें हम अपनी सुविधा के अनुसार परिवर्तन कर सकते हैं, अपनी सुविधा के हिसाब से इसको अरेंज कर सकते हैं। Thank you.